हेलो Bihar STET को लेकर के अभी हाल में एक प्रोटेस्ट हुआ था और प्रोटेस्ट हुआ था जो उन कैंडिडेट्स के द्वारा जो कि मेरिट लिस्ट में मौजूद थे। वहाँ पर पहुँचे थे एक एमएलए और एमएलए ने ये बात कहा कि वो विधानसभा में अविश्वास प्रस्ताव लेकर के आएँगे इस मुद्दे के ऊपर, stet वाले मुद्दे के ऊपर। तो सवाल ये उठता है कि अगर विधानसभा में अविश्वास प्रस्ताव कल को आ गया तो क्या इसका फ़ायदा मेरिट लिस्ट वाले कैंडिडेट्स को होगा? क्या उनकी ज्वाइनिंग का जो रास्ता है वो क्लियर हो जाएगा? ये वीडियो उसी मुद्दे पर है। अलग अलग पहलुओं को समझने की कोशिश करेंगे। अविश्वास प्रस्ताव में क्या हो सकता है इस मुद्दे पर बात करेंगे। पीछे अविश्वास प्रस्ताव किन किन मुद्दों पर लाया गया है उस पर बात करेंगे और क्या इसमें सज़ा हो सकती है, अगर इसमें किसी को गिल्टी फाइंड आउट किया भी जा सकता है तो उसका क्या रिजल्ट हो सकता है। तो इन तमाम चीज़ों पर बात होगी। इससे पहले कि वीडियो में आगे बढ़ें, एक डिस्क्लेमर शुरुआत में बहुत ज़रूरी है। इस वीडियो में सिर्फ इंफॉर्मेशन को कन्वे किया जा रहा है, ऑनेस्ट एनालिसिस दिया जा रहा है। ये वीडियो कोई डिवाइड एंड रूल पॉलिसी का पार्ट नहीं है किसी एक तरफ से या दूसरी तरफ से, तो इस, इसलिए इस वीडियो को गलत कॉन्टेक्स्ट में नहीं लीजिए। तो शुरुआत करते हैं वन बाय वन उन तमाम मुद्दों पर जो कि मैंने शुरुआत में कहा, जो कि इस वीडियो का सब्जेक्ट है। अविश्वास प्रस्ताव, अंग्रेजी में इसको प्रिविलेज मोशन कहा जाता है। ये लाया जा सकता है सत्ता पक्ष या विपक्ष किसी के भी द्वारा। ऐसा कुछ नहीं है कि विपक्ष के पास सवाल पूछने का अधिकार है तो विपक्ष ही लाएगा, ऐसा नहीं है। सत्ता पक्ष के लोग भी ला, लोग भी ला सकते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि ये जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है या मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली है उसी के खिलाफ लाया जाए, किसी बाहर के व्यक्ति के खिलाफ भी ये चीज़ लाया जा सकता है। पीछे एक जर्नलिस्ट अर्नब गोस्वामी, आप लोग काफ़ी लोग उनके बारे में अवेयर होंगे, कई सा उन्होंने कई डेरोगेटरी लैंग्वेज का इस्तेमाल किया, कई बेसलेस रिमार्क्स दिए उद्धव ठाकरे पर, महाराष्ट्र के सीएम पे। उसके बाद उस जर्नलिस्ट पर भी अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था। इसके बारे में जो लोग रेगुलर न्यूज़ वगैरह पढ़ते हैं इस केस के बारे में अवेयर होंगे। तो वन बाय वन चलते हैं उन तमाम मुद्दों पर। सबसे पहले प्रिविलेज मोशन में जैसा मैंने कहा कि दोनों तरफ से कोई भी ला सकता है, सरकार के खिलाफ या विपक्ष के खिलाफ। ये ब्रिटिश जो कॉन्स्टिट्यूशन है उससे लिया गया है। अगर इसको आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो अगर संसद वाला अविश्वास प्रस्ताव पढ़ना चाहते हैं तो एक सौ आर्टिकल नंबर 105 पे है और विधानसभा वाला, विधान परिषद वाला तो एक सौ चौरानवे पर है, आर्टिकल नंबर एक सौ चौरानवे पे। अब इसमें दोषी, अगर आप मान लें किसी के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव आता है विधानसभा के अंदर और जिसके खिलाफ आया वो दोषी पाया भी जाता है तो उसे दंडित किया जा सकता है, उसके खिलाफ कोई पेनल्टी लगाया जा सकता है, उसे कोई दंड दिया जा सकता है, इस बात का प्रोविज़न है। लेकिन इसमें होता क्या है कि सबसे पहले अविश्वास प्रस्ताव जिसने लाया वो स्पीकर के पास जाएगा, वो अपना जो भी है वो ड्राफ्टिंग करके स्पीकर को देगा, स्पीकर उस चीज़ को एनालाइज करेंगे और स्पीकर के सहमति के बिना ये चीज़ नहीं होता है। शुरुआत में स्पीकर की सहमति ज़रूरी होती है।
मान लें कि स्पीकर स्पीकर ने इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया। स्पीकर के एक्सेप्ट करने के बाद एक कमेटी बनती है अंदर के मेंबर्स के द्वारा ही। मान लें कि STET वाले मामले में अगर स्पीकर ने एक्सेप्ट कर लिया, स्पीकर कौन है? विजय कुमार सिन्हा, बीजेपी से ताल्लुक़ इनका, लखीसराय से जीतते रहे हैं। और सबसे अजीब बात देखिए कि जिनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाने की बात हो रही है, विजय कुमार सिन्हा से पहले स्पीकर वही थे, मतलब शिक्षा मंत्री अभी वाले। तो अभी जो विजय कुमार सिन्हा है, इनके पास सबसे पहले इसका प्रपोजल जाएगा कि प्रिविलेज मोशन जो विशेषाधिकार हनन का जो प्रस्ताव है इनके पास जाएगा। सबसे पहले इनको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। उसके बाद एक कमेटी बनेगी। आ, कमेटी आमतौर पे आ, कुल पंद्रह लोगों की जो होता है अलग अलग जगहों पर, जैसे संसद में होता है कि पंद्रह लोकसभा से लिया जाता है, दस राज्यसभा से लिया जाता है। अब विधान अगर ये अर्नब गोस्वामी वाला जो केस है उसको अगर आप स्टडी करें तो वहाँ पर महाराष्ट्र की विधानसभा से पंद्रह लोगों को लिया गया था और विधान परिषद से दस नहीं ग्यारह लोगों को लिया जाता है, लिया गया था वहाँ पर। तो आमतौर पर ऐसे ज़्यादातर जगहों पर अगर आप पढ़ेंगे तो दस ही लिखा होता है, लेकिन उस अर्नब गोस्वामी वाले केस में ग्यारह लोगों को लिया गया था। तो ये पंद्रह ग्यारह या पंद्रह दस इसी तरह से जैसे बिहार में विधानसभा और विधान परिषद दोनों, वैसे महाराष्ट्र में भी दोनों हैं। तो एक कमेटी बनती है और ये कमेटी इस पूरे मामले को चेक करती है। अब सवाल ये उठता है कि जब कमेटी को चेक करने का या फैसला लेने का अधिकार है तो कमेटी में कौन लोग होते हैं? अभी तो सारा मामला यहीं पर है ना कि फैसला लेने वाला है कौन या स्पीकर है किस पार्टी का, यही सब चीज़ें ना मैटर करती हैं। तो जो जो कमेटी के जो मेंबर हैं वो पॉलिटिकल पार्टी के लोग ही होते हैं जो विधानसभा में या संसद में मौजूद होते हैं, और जो पार्टी की स्ट्रेंथ होती है उसी की बेसिस पर अलॉट किया जाता है। मतलब जिस पार्टी के जितने ज़्यादा मेंबर होंगे उस पार्टी के उतने ज़्यादा सदस्य होंगे उस कमेटी के अंदर जो इस अविश्वास प्रस्ताव को एनालाइज करेगी। अब बिहार विधानसभा के अंदर क्या स्थिति है, किस पार्टी की कितनी सीटें हैं, कौन सी पार्टी रूल कर रही है, कि कौन मेजोरिटी में है कौन माइनॉरिटी में है, ये सब चीज़ें आप लोग जानते हैं, इसको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। तो कुल मिला के आप ये समझ सकते हैं कि अगर इस तरह की कोई कमेटी बनाई भी गई तो इस तरह की कमेटी में किस पार्टी की स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी, ये बात आप लोग सम, समझ गए होंगे। अब चलते हैं आगे। आ, कि जैसा मैंने शुरुआत में कहा कि सबसे पहले स्पीकर एनालाइज करते हैं, फिर इस कमेटी के बारे में जाता है। मान लें कमेटी ने सभी तथ्यों को सबको एनालाइज किया, उसके बेसिस पर कमेटी एक फैसला लेती है जो कि फिर स्पीकर को फॉरवर्ड किया जाता है। तो ये कमेटी कई तरह के फैसले, जैसे अगर मान लें कमेटी ने सच में पाया कि ऐसी कोई गलती हुई है तो वो जैसे कह सकती है कि आप हाउस के सामने आके माफ़ी मांगो या एक्सप्लेन करो कि आपने गलती की तो क्यों की।
या उनको वार्निंग दे के भी छोड़ा जा सकता है, या कोई फाइन किया जा सकता है, या सस्पेंड किया जा सकता है विधानसभा की कार्रवाई से। तो ये कई सारी चीज़ें होती हैं आमतौर पे। होता क्या है कि इस पर्टिकुलर मामले में जो अविश्वास प्रस्ताव आता है, इसमें पहले से ये डिसाइड नहीं किया हुआ है कि एग्जैक्टली क्या सज़ा होगी। जैसे अगर मान लें कोई किसी का मर्डर कर दे तो उसमें कुछ डिसाइड है कि ये ये सज़ा हो सकती है। लेकिन इस पर्टिकुलर केस में जब अविश्वास प्रस्ताव आता है, विधानसभा या विधान जहां भी आप संसद या कहीं भी आता है, तो पहले से डिफाइन नहीं है प्रॉपरली। इसको लेके कई बार मुद्दे भी उठे हैं, ये वेल डिफाइन होना चाहिए। कुल मिला के अगर इस केस में देखें तो ये ऐसा एक कंडीशन होता है जहां पर एमएलए या एमपी जज बनते हुए दिखते हैं। तो ये तो तमाम चीज़ें हो गई जो कि इस पूरे अविश्वास प्रस्ताव से संबंधित है। अब आते हैं इस मुद्दे पर कि पर्टिकुलरली stet के मामले में क्या हो सकता है। तो देखिए, stet के मामले में क्या हो सकता है वो अब तक काफ़ी लोग ऑलरेडी समझ गए होंगे, मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है। कुल मिला के कहने का ये मतलब है कि विधानसभा या संसद के अंदर जिसकी स्ट्रेंथ है, जिसके पास संख्या बल है, उसी की चलती है। और यहाँ पर किसके पास संख्या बल है वो आप लोग अच्छी तरह से समझ रहे हैं। जिन एमएलए ने ये बात की है ना कि अविश्वास प्रस्ताव लाएंगे और stet के मामले को लेकर के, वो भी इस बात को समझते हैं, क्योंकि वो पढ़े लिखे आदमी हैं। पहले वो जेएनयू में थे, वो कोई अपने इलाके में गुंडागर्दी करके या धन बल के बूते वो एमएलए नहीं बने हैं। वो भी इस बात को समझते हैं कि अविश्वास प्रस्ताव लाएंगे तो क्या हो सकता है। इसीलिए उन्होंने एक बात और कहा कि वो केस भी करेंगे। तो कहने का ये मतलब है कि अविश्वास प्रस्ताव से ओवरऑल जितना मैंने पढ़ा समझा उसका तो यही कंक्लूजन है कि अविश्वास प्रस्ताव से कोई बड़ा फैसला नहीं होने जा रहा है। बहुत सोच समझ के बोल रहा हूं कि कोई बड़ा फैसला नहीं होने जा रहा है। अगर कोई बड़ा फैसला होना होगा तो वो कोर्ट से ही होगा। इसीलिए वहां पर एमएलए ने ये बात भी कहा था कि वो केस भी करेंगे, कोर्ट में केस भी करेंगे। अगर वो अपने अविश्वास प्रस्ताव के बारे में कॉन्फिडेंट होते तो वो ये बात बोलते ही नहीं, लेकिन वो इस बात को समझ रहे हैं। तो इसलिए जो मेरा ओवरऑल एनालिसिस है उसमें तो यही बात फिट बैठती है कि इससे बहुत ज़्यादा कोई चेंज नहीं पड़ेगा, बड़ा फैसला कोर्ट को ही लेना है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा उम्मीद ना रखें, खास करके सत्ता पक्ष के खिलाफ कुछ हो जाएगा अंदर से, ऐसा इस बात का चांस बहुत ही कम है। लेकिन एक ऐसी कंडीशन इमेजिन करें जहाँ पर मान लें कि ये जो कमेटी बनती है, ये कमेटी फैसला ले लेती है शिक्षा मंत्री के खिलाफ कि हाँ उन्होंने गलत बोला, तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा? ज़्यादा से ज़्यादा वो आकर के अपोलो अपोलोजाइज कर देंगे कि हाँ भाई मुझसे गलती हो गई, इस मामले को लेकर के मैंने गलत बोला, बस ज़्यादा से ज़्यादा इतना ही हो सकता है। बहुत बड़ा कोई असर नहीं हो सकता है अविश्वास प्रस्ताव के बाद। और जैसा मैंने शुरुआत में कहा कि एमएलए भी इस बात को समझ रहे हैं।
तो यही सारी बातें थी। बाकी आपकी जो भी राय हो इस पूरे मुद्दे पर इसको कमेंट बॉक्स में लिखिए। और जैसा मैंने शुरुआत में जो डिस्क्लेमर दिया था कि वीडियो का मकसद सिर्फ इन्फॉर्मेशन को कन्वे करना है, तो वही कर रहा हूँ। और जो भी था इस प्रिविलेज मोशन को लेकर के ऑनेस्ट एनालिसिस, उसको मैंने आपके सामने रखने का कोशिश किया। बाकी अगर आप लोग चाहें तो अपने तरफ से कुछ ऐसे केस पढ़ सकते हैं जहां पर प्रिविलेज मोशन लाया गया, आमतौर पे कई जर्नलिस्ट के ख़िलाफ़ लाया गया। जो एक अर्नब गोस्वामी का मैंने नाम लिया, तो अर्नब गोस्वामी के ने धमकाया था वहाँ महाराष्ट्र के सीएम को, और कई सारे, अगर वो पूरा डॉक्यूमेंट अगर आप पढ़ेंगे जिसमें वहाँ की अपने महाराष्ट्र की विधानसभा विधान परिषद ने जब ये मामला उठाया था तो उसमें वर्ड यूज़ किया गया था derogatory language and baseless remarks, ये वर्ड यूज़ किया गया था। पर इससे होता ज़्यादा कुछ खास नहीं है। आ, बाकी इस केस को आप अच्छी तरह से पढ़ सकते हैं। कुछ ऐसे मामले हैं जहां पर फाइन लगाया गया कुछ जर्नलिस्ट के ऊपर, कुछ पब्लिक स्पीकर्स के ऊपर, कुछ आरटीआई एक्टिविस्ट के ऊपर, लेकिन इससे बहुत ज़्यादा कोई बड़ा असर सत्ता पक्ष के खिलाफ हो जाए ऐसा लगता नहीं है, क्योंकि जो पावर में है आप उसी के खिलाफ फैसला ले ले आना विधानसभा के अंदर से, जब अंदर के लोग ही जज बन रहे हैं और वही संख्या बल में अधिक है, ये थोड़ा सा मतलब प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। बाकी देखते हैं इस बात को क्या होता है। आ, तो बाकी आपकी जो भी राय हो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए ज़रूर। अभी के लिए इतना ही। आगे stet से जुड़ी हुई कोई भी खबर आती है, अपडेट आती है, तो आपको जल्दी से जल्दी अपडेट करने की कोशिश करेंगे। अभी के लिए इतना ही। Thank you.